कंप्यूटर में सीपीयू का क्या इस्तेमाल है ये सब तो आप अच्छी तरह जानते ही हैं, लेकिन आपने देखा होगा सीपीयू के बैक साइड में और आगे की साइड में कुछ Ports, Connector और buttons दिए होते हैं। तो ऐसे में अगर आप एक कंप्यूटर के स्टूडेंट हैं या फिर कंप्यूटर चलाते हैं रोज़ाना अपने डेली लाइफ में, तो ऐसे में आपको पता होना चाहिए कि ये Ports क्या हैं, इनका बेसिकली क्या यूज है और इसे कब कब आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वेल, आज के इस video में मैं आपको सीपीयू के जितने भी Ports होते हैं, Connector होते हैं बैक साइड में और आगे की साइड में, और जो भी buttons होते हैं उनके बारे में डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूं कि इनका एक्चुअल में क्या use होता है। हेलो गाइस, मेरा नाम है manoj saru और technology gyan चैनल में आपका स्वागत है। तो सबसे पहला जो Connector आता है जिसका नाम है power connector या फिर कहे पावर सप्लाई या फिर कहे पावर इन Connector. वेल, इस Connector का इस्तेमाल बेसिकली आप अपने सीपीयू में करंट को पहुंचाने के लिए करते हैं, जिससे आपका कंप्यूटर ऑन होता है या फिर कहें आपका सीपीयू काम करना शुरू करता है। तो यहाँ पर आपने देखा होगा जब भी आप अपने कंप्यूटर को ऑन करते हो तो आपका जो भी plug है वो सबसे पहले आपके घर के plug में लगता है, जहाँ से 220 वोल्ट का करंट आता है, और उसके बाद यही जो plug होता है वो बेसिकली आपके सीपीयू के ये power connector में कनेक्ट होता है, जिससे जो भी वोल्ट है या फिर कहें करंट है वो आपके सीपीयू में आता है और आपका जो कंप्यूटर है वो ऑन होता है। तो यहाँ पर इस Connector का बेसिकली इस्तेमाल होता है पावर को सप्लाई करने के लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है जिसका नाम है cpu FAN. जी हाँ, जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है cpu FAN यानी सीपीयू का पंखा। तो ये एक छोटा सा पंखा होता है जो आपके सीपीयू के अंदर लगा रहता है। बेसिकली ये पंखा काम क्या करता है, आपके सीपीयू के अंदर जो भी हीट है या फिर कहें गर्मी है तो उस सारे गर्मी को वो बाहर निकाल देता है, जिससे आपके सीपीयू में जो भी हार्डवेयर है या फिर कहें मदरबोर्ड है उसे ठंडा रखने में मदद करता है, जिससे जो भी सारे पार्ट्स है वो अच्छे से काम करे। तो बेसिकली यही काम होता है cpu FAN का। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है जिसका नाम है ps-2 connector. Well, इस Connector का इस्तेमाल बेसिकली सीपीयू में इनपुट डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि हो गया माउस या फिर कीबोर्ड। तो यहाँ पर बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि देखने में ये जो दो Connector होते हैं वो सेम दिखाई देता है और लोगों को समझ में नहीं आता कि माउस कहाँ पे कनेक्ट करे और कीबोर्ड कहाँ पर कनेक्ट करे। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, बहुत ही आसान है। यहाँ पर कलर कोड दिया गया है, अगर कलर पर्पल है तो यहाँ पर आप कीबोर्ड को कनेक्ट कर सकते हैं, अगर कलर ग्रीन है तो यहाँ पर माउस को कनेक्ट कर सकते हैं। हालांकि आज के समय में आपको जितने भी माउस मिलते हैं वो ज़्यादातर आपको यूएसबी बेस्ड माउस मिलते हैं, तो यहाँ पर लेकिन फिर भी आपको इन कलर कोड के बारे में जरूर पता होना चाहिए ताकि आगे से आप कंफ्यूज ना होए। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है जिसका नाम है SPDIF, जिसका फुल फॉर्म है Sony Philips digital interface. Well, ये एक तरह का Audio port ही है जिसका बेसिकली इस्तेमाल डिजिटल audio डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये आपको ज़्यादातर होम थिएटर, यहाँ तक कि सेटअप बॉक्स और कई बार आपको सीपीयू में भी देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से आप डॉल्बी डिजिटल साउंड्स को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट Port आता है जिसका नाम है usb port, जिसके बारे में आप सभी लोग अच्छे से जानते ही होंगे। तो यहाँ पर आपको सीपीयू में दो तरह के Port मिलते हैं, एक मिलता है यूएसबी 2 पॉइंट Port और दूसरा होता है यूएसबी 3 पॉइंट Port. तो यहाँ पर थ्री पॉइंट पोर्ट जो भी है usb port, उसकी स्पीड ज़्यादा होगी टू पॉइंट के मुकाबले। तो यहाँ पर दोनों का काम सेम ही है। इसकी मदद से, ये पोर्ट की मदद से आप अपने सीपीयू में माउस को, कीबोर्ड को, वेबकैम को और भी कई तरह के एक्सटर्नल हार्ड डिस्क हो गया, पेन ड्राइव हो गया, या फिर अगर आपको अपने फ़ोन में कोई भी डेटा ट्रांसफ़र करना है या फिर लेना है तो यहाँ पर आप इस पोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं एक डेटा केबल की मदद से। तो जितने भी डेटा ट्रांसफ़र होते हैं, जो भी Connectors होते हैं एक्सटर्नल डिवाइसेस, वहाँ पर आप इस पोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पोर्ट आता है जिसका नाम है LAN port, जिसका फुल फॉर्म है local area network port. Well, इसे बेसिकली हम ईथरनेट पोर्ट के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर इस पोर्ट का इस्तेमाल बेसिकली आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में किसी भी तरह के दूसरे कंप्यूटर या फिर अगर नेटवर्क से कनेक्ट होना है तो यहाँ पर आप इस पोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए अगर आपको दो कंप्यूटर कनेक्ट करना है ईथरनेट केबल की मदद से, तो यहाँ पर आप ये LAN port का इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में किसी भी तरह का नेट चलाना चाहते हैं केबल की मदद से, तो यहाँ पर आप इस LAN port का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पोर्ट आता है जिसका नाम है Esata Port. वेल, इस पोर्ट का इस्तेमाल basically high speed data transfer के लिए किया जाता है। इसकी जो स्पीड होती है वो यूएसबी टू पॉइंट और यूएसबी थ्री पॉइंट से कई गुना होती है। तो इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो बेसिकली प्रोफेशनल लेवल पे किया जाता है। तो यहाँ पर ये जो पोर्ट है वो आपको कई सीपीयू के अंदर देखने को नहीं मिलता, लेकिन आपको ये जो पोर्ट है वो ज़्यादातर हाई एंड पीसी में देखने को आसानी से मिल जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट पोर्ट आता है जिसका नाम है Audio ports, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत से लोग यहाँ पे भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा पोर्ट किस काम आता है। तो कॉमनली यहाँ पर तीन तरह के पोर्ट होते हैं, एक होता है माइक के लिए, एक होता है हेडफोन के लिए और एक तीसरा होता है ऑडियो आउटपुट्स के लिए यानी ऑडियो डिवाइसेस के लिए। तो यहाँ पर बेसिकली आपको तीन कलर दिए जाते हैं। सबसे पहला होता है Pink कलर। Pink कलर का इस्तेमाल बेसिकली आप माइक्रोफोन या फिर कहें माइक को अटैच करने के लिए या फिर सीपीयू से कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो दूसरा कलर होता है वो होता है Green कलर। तो Green कलर का इस्तेमाल बेसिकली आप जो भी हेडफोन है उसे कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो तीसरा कलर है वो है Blue कलर। वेल, इस कलर का इस्तेमाल बेसिकली आप अपने सीपीयू में जो भी ऑडियो मिक्सर होता है या फिर कोई भी इंस्ट्रूमेंट है आप बजा रहे हैं और उसे आप अपने सीपीयू से कनेक्ट करना चाहते हैं और उसमें कुछ भी चेंजेस या फिर मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं या फिर कोई भी आउटपुट डिवाइसेस स्पीकर कनेक्ट करना चाहते हैं, तो ये सब आप आसानी से इस Blue कलर के पोर्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पोर्ट आता है जिसका नाम है VGA port और hdmi port. Well, VGA port का इस्तेमाल आप किसी भी तरह के जो भी डिस्प्ले होते हैं या फिर कहे डेस्कटॉप होता है उसको अगर आपको अपने सीपीयू से कनेक्ट करना है तो ऐसे में आप VGA port का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके कंप्यूटर के स्क्रीन में जो भी स्क्रीन है उसमें जो कुछ भी सीपीयू का दिखाई देता है वो सारा का सारा बेसिकली VGA केबल की मदद से दिखाई देता है। तो यहाँ पर अगर आप किसी भी मॉनिटर, एलसीडी या फिर ओलेड टीवी को अपने सीपीयू से कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप VGA port का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पोर्ट आता है जिसका नाम है HDMI port या फिर कहें HDMI cable. Well इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है high definition multimedia interface. Well इसका इस्तेमाल आप मॉनिटर या फिर स्क्रीन में हाई डेफिनेशन के वीडियो को देखने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो इसका कलर होगा वो कुछ और ही अलग लेवल का होगा नॉर्मल वीडियो क्वालिटी के मुकाबले। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है जिसका नाम है DVI port और expansion slot. Well DVI port का जो फुल फॉर्म है वो है डिजिटल विजुअल इंटरफेस। जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, ये डिजिटल सिग्नल को सपोर्ट करता है और जो भी आपको विजुअल प्रोवाइड करता है या फिर कहें वीडियो प्रोवाइड करता है या फिर जो भी कहे पिक्चर आपको सामने स्क्रीन पे देखते हैं, वहां पर सिर्फ आपको वो वीडियो ही दिखाई देगा, audio नहीं सुनाई देगा। तो यहाँ पर अगर आप DVI port का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर आपको अलग से Audio port का भी इस्तेमाल करना होगा audio को सुनने के लिए। तो यहाँ पर बेसिकली DVI port तीन अलग अलग तरह के होते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है जिसका नाम है expansion slot. वेल अगर आपको अपने CPU में अलग से कुछ भी एक्सटर्नल ऐड करना है तो यहाँ पर आप जो भी expansion slot है उसके अंदर आप ऐड कर सकते हैं। तो बेसिकली यही था CPU के Back साइड का। तो चलिए अब जानते हैं CPU के जो भी Front साइड यानी आगे के साइड में जो भी बटन या फिर पोर्ट होते हैं उनका बेसिकली क्या यूज है। तो ये है CPU का आगे वाला पार्ट। तो CPU में जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट बटन आता है जिसका नाम है रीसेट बटन। अगर आपके कंप्यूटर का स्क्रीन अटक गया या फिर आपका कंप्यूटर हैंग हो गया और कोई भी बटन दबाने पे स्क्रीन सेम वैसा ही आता है, तो ऐसे में आपको यहाँ पर रीसेट बटन पे क्लिक करके अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट बटन आता है जिसका नाम है स्विच ऑन या फिर कहें कंप्यूटर ऑन बटन। अगर आपको अपने कंप्यूटर को चालू करना है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने CPU में इस बड़े वाले बटन को दबाना होगा, जिसके बाद आपका जो कंप्यूटर है वो चालू हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट पोर्ट आता है या फिर कहें Connector आता है जिसका नाम है Usb port. कई कंप्यूटर में आपको आगे की साइड भी Usb port दिया जाता है आज के समय में। तो यहाँ पर आप अगर यूएसबी को कनेक्ट करना चाहते हैं, अपने मोबाइल को कनेक्ट करना चाहते हैं, एक्सटर्नल हार्ड डिस्क को कनेक्ट करना चाहते हैं या फिर पेन ड्राइव को कनेक्ट करना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पोर्ट आता है जो कि आता है माइक्रोफोन के लिए। अगर आप अपने CPU में किसी भी तरह के माइक्रोफोन को कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है हेडफोन के लिए। अगर आप किसी भी तरह के हेडफोन को अपने CPU से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है जिसका नाम है सीडी और डीवीडी राइटर। जी हाँ, CPU के सबसे ऊपर की साइड में यहाँ पर आपको जो भी सीडी और डीवीडी राइटर है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये जो भी सीडी और डीवीडी राइटर है वो बाहर निकल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप अपने जो भी सीडी है या फिर डीवीडी है उसे आप यहाँ पर डाल के प्ले कर सकते हैं। तो ये था CPU के जो भी Front साइड में पोर्ट होते हैं या फिर कहें बटन होते हैं उनका यूज। I hope अब आपको CPU के Front साइड और Back साइड में जितने भी Ports या फिर कहें बटन होते हैं उनका एक्चुअल में क्या यूज होता है आपको पता चल गया होगा। तो बस यार इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और हो सके तो इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि और लोगों को भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। और अगर आपको इसी तरह के वीडियोस पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ये बिल्कुल फ्री है, और बेल आइकन पर जरूर दबाना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलता हूं मैं आपको एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।